मतलब चमन को सीचने में कुछ पतियां जड़ गई होंगी यही ल्याम है मुझ पर चमन से बेवफाई का और जिनों ने कलियों तर ले, पाउं तर ले, कलियों को रोंद डाला वो ही दावा करे चमन की रहनुमाई का एक कहावत बहुत मशूर है, तू डाल डाल मैं पात पात, ज़ारखन की स्यासत में इन दिनों कुछ ऐसा ही चल रहा है, शतरंजी की विसात एक तरह से विछी हुई है, और चाल दा चाल एक दूसरे को मात देने की कोशिस हो रही है ज़ारखन के सीम हमन सोरेन को चुनाव आयोग ने आयोग ठहरा दिया है, राजपाल तक चुनाव आयोग की चिठ्थी भी पहुँच गई है, लेकिन राजपाल हैं की चिठ्थी दवाय बैठे हैं, उन पर आरोप लग रहा है और वो रांची टू दिल्ली कर रहे हैं अब चर्चा हो रही है कि शायद वो किसी मौके की तलाश में है, कब जेमेम कॉंग्रेस की सरकार कमजोर परे और नए पत्ते खुल कर सामने आ जाए बहुत पहले एक फिल्म आई थी, डढ़ना जरूरी है, इसलिए महागटबंदन के विधायक रांची टू राइपूर कर रहे हैं दलील ये कि 36 गट में कॉंग्रेस की सरकार है, उन्हें वहाँ किसी से खत्रा नहीं है, लेकिन सवाल ये भी है कि खत्रा किस से है बीजेपी ताकतवर है, इसलिए महागटबंदन के एमेले रांची टू राइपूर कर रहे हैं, लेकिन असल खत्रा इन्हें खुद से ही होता है मतलब कॉंग्रेस के विधायकों से इनकी ही पार्टी को खत्रा, पार्टी को अपने विधायकों पर रत्ती भर भी भरोसा नहीं होता, जाने कब कौन कितने में बिक जाएं इस बात की तस्तिक पिछले दिनों कॉलकाता में पकड़े गये तीन विधायकों से भी हो गया अब ये भी समझ लीजिए इन में से कई मंत्री भी है अब आप खुद अंदाजा लगाईए जो पैसों या पदों के लिए किसी भी समय किसी के भी हातों बिकने को तयार हो वे विधायक सांसद मंत्री बन कर कितनी इमांदारी से जनता की स्यवा करते होंगे जारखन में महाकडवंदन दावा कर रहा है कि उनके पास 50 से ज़्यादा विधायकों का समर्थन है यानि बहुमत से ज़्यादा फिर भी उन्हें तूट का डर सता रहा है अब भाच्वा के पास सकता पाने का एक ही तरीका है कॉंग्रेस के दो तिहाई यानि कम से कम दस विधायकों को तोड़ना इसके बाद भी एक दो की जुगार और करनी परेगी हेमन सोरेन की अयोकता की चिठी अब तक न थमाने के मायने भी यही समझे जा रहे है कहीं भीतर ही भीतर कोई जुगार भीडाई जा रही यह भी है कि लोग यह भी जानना चाहते हैं कि आखिर गवर्नर जिस फैसले को कुछ घंटों में सुना सकते थे उसके लिए इतनी देरी क्यूं हो रही है गवर्नर एक बार फिर से दिल्ली में है और सुत्र जो कि शुरू से ही इस पूरी कहाने में तिरदार के मुख भूमिका में है वो सुत्र ये कह रहा है कि गवर्नर दिल्ली में अमिश्या से मुलाकात कर सकते हैं गवर्नर जब चाहे चुनाव आयोग की चिठी पर अपना निडने ले सकते हैं ये उनका अधिकार है लेकिन याद किजिये हमेन सोरेन के इस मामले की जांच को लेकर चुनाव आयोग ने कितनी हरवड़ी दिखाई थी अब जब चुनाब आयोक का निड़ने सामने आ गया है तो वो जल्दबाजी क्यों नहीं दिखाई दे रहा है जारकन के राजनिती गल्यारों में एक चर्चा है कि राजपाल राजभवन में कानूर विदों से मंधन कर रहे होंगे यानि उनकी सला ले रहे होंगे लेकिन ऐसी कों सी सला है जो हपते भर से जादा वक्त वितने के बाद भी पूरी नहीं हो रही है है यह सत्ता का खेल है यानि राजनिती का मकसद ही होता है सत्ता में आना और सत्ता में आने के लिए शक्तिसाली पार्ट या दूसरी पार्टियों के विधायकों को खडिती रहेंगी विधायक बीगते रहेंगे और जनता ये सोचती रहेंगी कि जिने वो पांस सालों के लिए आरे भई राजनिति के रूप से न लोगतनत्र की हत्त्याना कर रहे लोग इया अमेरा वच्छ पूर पूर जा ची कॉन कुल जा रहे? आमार साथ बंगलाथे जुगाजोगी करो बंगलाथे? यहरा भांग्चूर कोछे यहरा भांग्चूर पॉल्टिस कोछे तुकार कि दो